सच में लाखो दुखो की एक दवा नमस्कार्सू स्वागतम वेलकम अभी नंदन आज मैं आपको लाखो दुखो की एक दवा का नाम बताने जा रहे हूं जो आपके रोगों कस्टों तकलीफों को तो दूर करेगी वह होए लेकिन आपका भागे भी उदे कर देगी और आज आपको मैं बताऊंगी कि गाए के दूद गो मूत्र और उसके अर्क उसकी हर चीज़ का कितना महत्व हमारे जीवन में अपने नाभी पर हर दिन सुभा अगर इस्तरियां नहा कर या सोने से पहले दो बूंद घी गाएं के डाल ले तो बिमारी भुडापा करोना उनके पास जीवन में कभी नहीं आ सकता नाभी में घी लगाने से आपके जीवन के अंदर बहुत सारे चेंजिस आते हैं अगर कहते हैं आप अपने जीवन के अंदर आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने नाखूनों के उपर मा गव माता का गाएं का घी रोज लगाना इससे आपके नेल्स तो बहुत अच्छे होते ही होते हैं पर आपका राहू ग्रह बहुत अच्छा होता है और ऐसा करने से आपको बहुत पॉजिटिविटी फील होती है गाएं के घी को नाक में डालने से पागल पंदूर होता है और खास कर जिने मिर्गी के दोरे पड़ रहे हूं मिर्गी के दोरों में भी अराम मिलता है अगर आपको बहुत जादा जुखाम हो रहा हो और सुंगने की हमत बिना हो तो भी आप गाएं के घी को सुंगने की कोशिश करें और कौटन में लेके गरम करकर नाक की सिकाई करें तो आपके जुखाम में बहुत राम मिलता है गाएं का घी नाक में डालने से ऐलर्जी खतम होती है गाएं का घी नाक में डालकर आपको लकवा जैसे रोगोस का उपचार किया जा सकता है 20-25 गाएं का घी मिश्री में मिला कर अगर रोज पीने के लिए ऐसे व्यक्ति को दिया जाए जिसे गांजा पीने की शराब पीने की लथ हो उसकी शराब छूटने लगती है गाएं का घी नाक में डालने से कान का परदा भी अगर फटा हो तो कुछ दिन में आटोमेटिकली वो परदा सही होने लगते हैं तो आपके गाएं का घी खाने से आपकी मानसिक शक्ति तेज होती है आपके गाएं का घी नाक में डालने से आपके बाल ज़रने बंद हो जाते हैं यकीन मानिया और तेजी से बड़े भी होते हैं गाएं का घी नाक में डालने से मानसिक शांती मिलती है गाएं के घी की जो शंकर भगवान शिवाले के मंदर में लगाने से का आप पैरों में जलन हो रही हो या आपको खुश्की हो रही हो तो गाय का घी गरम करकर मालिश करने से आपकी खुश्की और अलर्जी दूर होती है और आपका भाग्य उदे होता है हिचकी रोकनी हो तो खाली पेट गाए का आधा चम्मज घी ले लें और गरम करके उसे पी जाए हिचकी तुरन रुख जाएगी गाए के घी को नियमित रूप सेवन करने से ऐसे डिटी और कब्ज जैसी परिशानिया दूर होती है